Diabetes के लोग अक्सर परेशान रहते हैं कि उन्हें कौन सी चीज़ खानी चाहिए और कौन सी नहीं खानी चाहिए। तो सबसे पहले एक बेसिक बात समझते हैं। अगर आप इस बेसिक बात को समझ जाएंगे तो आपको किसी से भी ये पूछने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि आपको कौन सा आटा खाना चाहिए या कौन सी चीज़ खानी चाहिए और कौन सी नहीं खानी चाहिए। जी हाँ डियर Friends, मैं हूँ Dr. Seema Gupta, एक Ayurvedic Doctor, और जानते हैं शुगर में डाइट का बेसिक फंडा। Friends, मान लीजिए आपने 100 ग्राम कोई भी चीज़ खाई, कोई भी चीज़ जो आपके पेट में जाने के बाद आधे घंटे में ही हज़म हो जाती है या एक घंटे में पूरी तरह से पच जाती है, तब ऐसा होगा कि उस चीज़ में मौजूद जितनी भी कैलोरीज होंगी, जो भी शुगर होगी, वह आपके खून में मिल जाएगी और आपका शुगर लेवल तेजी से बढ़ जाएगा। इसके विपरीत अगर आप कोई ऐसी 100 ग्राम चीज़ खाते हैं जो आपके पेट में जाने के बाद तुरंत डाइजेस्ट नहीं होती, उसे डाइजेस्ट होने में कुछ समय लगता है, मान लीजिए 2 घंटे लग गए या 3 घंटे लग गए, तो उस चीज़ में जो शुगर मौजूद थी वह एकदम से आपके खून में नहीं पहुंची। वह चीज़ धीरे-धीरे हज़म हो रही है और वह शुगर को धीरे-धीरे छोड़ रही है, जिसकी वजह से शुगर धीरे-धीरे आपके खून में मिल रही है। तो अगर ऐसा हो रहा है तो आपका ब्लड शुगर लेवल खाना खाने के बाद एकदम तेजी से शूट अप नहीं करेगा, वह धीरे-धीरे बढ़ेगा, मतलब नॉर्मल रेंज में रहेगा। तो Friends, शायद अब आप समझ गए होंगे कि आपको कैसी चीजें खानी चाहिए। आपको ऐसी चीजें खानी चाहिए जो एकदम से तुरंत डाइजेस्ट ना हो, बल्कि धीरे-धीरे डाइजेस्ट हो। अगर कोई चीज जल्दी डाइजेस्ट हो जाएगी तो वह अपनी पूरी की पूरी शुगर खून में रिलीज कर देगी। अब आपका शुगर लेवल खाना खाने के बाद एकदम से बढ़ जाएगा। लेकिन अगर आप कोई ऐसी चीज खा रहे हैं जो धीरे-धीरे डाइजेस्ट हो रही है, लंबा समय ले रही है डाइजेस्ट होने में, तो वह धीरे-धीरे शुगर लेवल को छोड़ेगी और आपका शुगर लेवल धीरे-धीरे राइज करेगा और आउट ऑफ कंट्रोल नहीं जाएगा। तो अब बात करते हैं कि ऐसी चीजें होती कौन सी हैं। तो Friends, जिस भी चीज में फाइबर होता है वह चीज जल्दी हजम नहीं होती। फाइबर यानी रेशा ऐसी चीज है जो जल्दी डाइजेस्ट नहीं होती। तो जिस भी चीज में रेशा होगा, फाइबर होगा, वह खुद तो डाइजेस्ट नहीं होता, बल्कि वह जिस चीज में मिला होता है उस चीज को भी डाइजेस्ट होने से रोकता है, उस चीज को धीरे-धीरे डाइजेस्ट होने देता है। तो बस यही diabetes का बेसिक फंडा है। जैसे उदाहरण के लिए हम चावल की बात करें तो जो नॉर्मल सफेद चावल हम खाते हैं वह एकदम से डाइजेस्ट हो जाता है, और शुगर लेवल को एकदम से बढ़ा देता है। लेकिन जो ब्राउन राइस होता है उसके ऊपर छिलका होता है, उसमें फाइबर होता है, तो फाइबर क्या करता है कि चावल को जल्दी हज़म नहीं होने देता, जिससे चावल डाइजेस्ट होने में लंबा समय लेता है, जिसकी वजह से शुगर लेवल ज़्यादा नहीं बढ़ता, आउट ऑफ कंट्रोल नहीं जाता। इसीलिए कहते हैं कि शुगर के मरीज सफ़ेद चावल ना खाकर ब्राउन चावल खाएं। उसका यही कारण है, यही बेसिक फंडा है कि आप कोई भी चीज़ खा रहे हैं, चावल खा रहे हैं, रोटी खा रहे हैं, आटा खा रहे हैं, तो आपने देखना है कि उसमें फाइबर है या नहीं। तो अब बात करते हैं आटे की। Friends, आजकल जो आटा मिलता है थैली में, उसमें से फाइबर निकला होता है, उसमें फाइबर ना के बराबर होता है, क्योंकि जो कंपनी होती है वो फाइबर को अलग करके अलग बेचती है। तो जो ऐसा आटा होता है ये डायबिटीज वाले लोगों के लिए अच्छा नहीं होता, क्योंकि ऐसा आटे से बनी रोटी जल्दी हजम हो जाती है, मैदा ज़्यादा होता है, तो ऐसी चीज़ें जिनमें मैदा ज़्यादा हो, फाइबर ना हो, जल्दी हजम हो जाएगी, शुगर लेवल को एकदम से बढ़ा देगी, जो आपके लिए अच्छा नहीं होगा। तो आपको क्या करना है, अगर हो सके तो आटा ना खरीदें, बल्कि आप गेहूं खरीदें। गेहूं खरीदेंगे तो उसको आप सीधा चक्की पर ले जाएं और चक्की वाले को बोलें कि आपको साथ में छिलका चाहिए, क्योंकि आजकल चक्की वाले क्या करते हैं कि वह भी छिलका निकाल देते हैं, तो आपको बोलना पड़ेगा कि हमें साथ में छिलका चाहिए। ऐसा आटा जो होगा उसमें फाइबर ज़्यादा होगा और ऐसा आटा शुगर लेवल को जो नॉर्मल थैली वाला आटा होता है उसके मुकाबले कम बढ़ाएगा। लेकिन अब यहाँ पर भी एक दिक्कत आ जाती है कि जो लोग शहरों में रहते हैं, समय की कमी होती है, उसकी वजह से वह लोग गेहूं नहीं खरीद पाते और गेहूं का आटा नहीं पिसा पाते। तो ऐसे में आप क्या करें कि अलग से गेहूं का चोकर मिलता है, गेहूं का फाइबर अलग से पैकेट में डिब्बे में बंद मिलता है, तो आपके पास कोई बड़ी दुकान होगी वहां आपको मिल जाएगा, छोटी दुकान से तो नहीं मिलेगा। आसपास आपके जो किराने की अच्छी बड़ी दुकान है वहां आपको मिल जाएगा। उनसे कहें कि हमें गेहूं का चोकर चाहिए, गेहूं का फाइबर चाहिए, तो वह पैकेट ले आएं और उस पैकेट को जो, जो आपका नॉर्मल थैली वाला आटा है उसमें लाकर मिक्स कर लें। इससे क्या होगा कि आपके आटे में फाइबर की मात्रा बढ़ जाएगी और ऐसा आटा आपके लिए अच्छा होगा। अगर आपको अपनी दुकान से आसपास दुकान से ना मिले तो आप इसे ऑनलाइन मंगवा सकते हैं। लेकिन इसका एक और ऑप्शन भी है, आप एक काम और कर सकते हैं, आप गेहूं के आटे में कोई और आटा मिक्स कर सकते हैं जिसमें फाइबर ज़्यादा होता है। जैसे आप गेहूं के आटे में मक्की का आटा थोड़ा सा मिक्स कर लें, थोड़ा सा चने का आटा मिक्स कर लें, थोड़ा सा बाजरे का आटा मिक्स कर लें, तो ऐसा करके आप एक मिक्स आटा बना लें। ऐसे आटे में फाइबर भी ज़्यादा होगा और पोषक तत्व भी ज़्यादा होंगे। ऐसे आटे में कैल्शियम भी ज़्यादा होगा। बहुत सारी चीज़ें इसमें होंगी, तो इससे आपको डबल बेनिफिट हो जाएगा।
एक तो ऐसा आटा खाने से आपको न्यूट्रिशन ज़्यादा मिलेगा और दूसरा फाइबर ज़्यादा होने की वजह से ऐसा आटा खाने से आपका शुगर लेवल ज़्यादा नहीं बढ़ेगा और ऐसा आटा खाने से आपका पेट भी अच्छे से साफ होगा, तो आपको और भी पेट से संबंधित बीमारियां भी नहीं लगेंगी और अगर आपको कोई कब्ज वगैरह की समस्या है तो वह भी ठीक हो जाएगी। तो Friends, अब आप समझ गए होंगे कि आपको कैसा आटा खाना है। आपको बस ये ध्यान रखना है कि आपको बारीक बिना फाइबर वाला आटा नहीं खाना। आपको फाइबर से भरपूर, जितना ज़्यादा फाइबर होगा उतना डायबिटीज़ वाले व्यक्ति के लिए अच्छा है। ज़्यादा फाइबर वाला आटा खाने से आपका शुगर लेवल ज़्यादा नहीं बढ़ेगा। तो I hope आपके लिए जानकारी लाभदायक सिद्ध होगी। Thank you.